बहुत पुरानी बात है एक जंगल में एक गुरु कुल था जिसमें बहुत सारे बच्चे पढ़ने आते थे एक बार की बात है गुरु जी सभी विद्यार्थियों को पढ़ा रहे थे मगर एक विद्यार्थी ऐसा था जिसे बार-बार समझाने पर भी समझ में नहीं आ रहा था गुरु जी को बहुत तेज से गुस्सा आया और उन्होंने उस विद्यार्थी से कहा जर अपनी हथेली तो दिखाओ बेटा विद्यार्थी ने अपनी हथेली गुरु जी के आगे कर दी हथेली देखकर गुरु जी बोले बेटा, तुम घर चले जाओ, आस्त्रम में रहकर अपना समय वर्त मत करो, तुम्हारे भागी में विद्या नहीं है सिस्सी ने पूछा, क्यों गुरुजी? गुरुजी ने कहा, तुम्हारे हाथ में विद्या की रेखा नहीं है गुरुजी ने एक दूसरे होसियार विद्यार्थी की हंथेली उसे दिखाते हुए कहा यह देखो यह है विद्या की रेखा यह तुम्हारे हाथ में नहीं है इसलिए तुम समय नश्ट ना करो घर चले जाओ और वहां अपना कोई और काम देखो यह सुनने के बाद उस विद्यार्थी ने अपने जेब से एक चांकू निकाला जिसका प्रयोग वह रोज सुबह अपने दातून काटने के लिए किया करता था उस शाकू की पैंजी नोक से उसने अपने हाथ में एक गहरी लकीर बना दी हाथ लहुलुहान हो गया तव गुरुजी से बोला मैंने अपने हाथ में विद्या की रेखा बना ली है गुरुजी यह देखकर गुरुजी द्रवितो उठे और उन्होंने उस विद्यार्थी को गले से लगा लिया गुरुजी बोले तुम्हें विद्या सीखने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोख सकती बेटा द्रण निश्य और परिस्रम हाथ की रेखाओं को भी बदल देते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं विद्यार्थी कौन था विद्यार्थी आगे चलकर महरसी पढ़नी के नाम से प्रसिध हुआ जिसने विश्व प्रसिध्य व्याकरण अश्टा दिहाई की रचना की है इतनी सदियां बीच जाने के बाद भी आज 2700 वर्सों बाद भी विश्व की किसी भी भासा में ऐसा उतक्रष्ट और पूर्ण व्याकरण का ग्रांद अब तक नहीं बना तो दोस्तों इस कहानी की सिक्षा ये है कि लोग चाहे जो भी बोले हम हर एक को गलस साबित करते हुए अपनी लगन और परिस्तरम के दम पर जो चाहे वो सब कुछ हांसिल कर सकते हैं